गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम सभी अध्याय आठ, जिसका नाम है मेहनती चींटी, उसके उसकी एक्सरसाइज करेंगे। तो पहली एक्सरसाइज हमारी है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, अर्थात जो खाली जगह दी हुई है उसमें है हमें सही शब्द लिखना है। नंबर एक, चींटी बहुत डैश थी। चींटी कैसी थी? तो इसका आएगा चींटी बहुत चतुर थी। नंबर दो, नन्ही चींटी के बीज का बोझ ना संभाल सके। तो नन्ही चींटी किसका बोझ नहीं संभाल सकी थी? कद्दू के बीज का। अगर आप कद्दू को लिखने में आपको इस तरह से दिक्कत होती तो हम कद्दू को इस तरह से भी लिख सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट हमारा है थर्ड, अचानक चीट अचानक डैश को लगा कोई धीरे धीरे हंस रहा है। तो अचानक किसे लगा था? तो अचानक चींटी को लगा था कि कोई धीरे धीरे हंस रहा है। नंबर चार, इसे बार बार उठाने से कोई डैश नहीं होगा। तो किसने कहा था ये? ये जब टिड्डा चींटी बार बार उठा रही थी कद्दू के बीज को, तभी टिड्डे ने कहा था कि इसे बार बार उठाने से कोई लाभ नहीं होगा, तो इसमें लाभ आएगा। नंबर पाँच, नन्ही चींटी के डैश को देखकर टिड्डा दंग रह गया। तो इसमें क्या आएगा? इसमें आएगा साहस। नन्ही चींटी के साहस को देखकर टिड्डा भी दंग रह गया। अब हमारी एक्सरसाइज दो, नंबर दो है, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। अब इसमें आपको क्वेश्चन दिया हुआ है एक, और उसमें तीन उसके विकल्प हैं, उसमें से जो सही है उस पर आपको टिक करना है। आप कॉपी पे चाहें तो तीनों विकल्प ना लिखकर सिर्फ एक विकल्प लिखकर जो सही है उस पर टिक लगा सकते हैं, लेकिन टिक सही लगाना ज़रूरी है। नंबर एक, नन्ही चींटी जल्दी जल्दी से पहुंचना चाहती थी। कहाँ पहुंचना चाहती थी नन्ही चींटी? घर, खेत, बाजार। तो इसका उत्तर आएगा घर। नन्ही चींटी जल्दी जल्दी कहाँ पहुंचना चाहती थी? अपने घर। नंबर दो, कद्दू का बीज था, कैसा था? कड़वा, बदबूदार या मीठा? तो कद्दू का बीज कैसा था? मीठा। नंबर तीन, चींटी पर हंस रहा था। चींटी पर कौन हंस रहा था? बीज, टिड्डा या फिर कद्दू? तो चींटी पर कौन हंस रहा था? टिड्डा। नंबर चार, चींटी थी। चींटी कैसी थी? साहसी, निडर या दोनों? तो चींटी साहसी भी थी और निडर भी, अर्थात इसका उत्तर आएगा दोनों। आप दोनों पर टिक लगाएंगे। नंबर थर्ड पर, अब नंबर तीन हमारी एक्सरसाइज है, ऊ की मात्रा के पांच शब्द लिखिए। ऊ की मात्रा एक हमारा होता है ये छोटा ऊ, इसकी मात्रा हम कैसे लगाते हैं? इस तरह से। एक हमारा होता है बड़ा ऊ, इसकी मात्रा हम लगाते हैं इस तरह से। तो हमें यहाँ पर किसके शब्द लिखने हैं? हमें यहाँ पर लिखने हैं बड़ी ऊ की मात्रा के। छोटा ऊ होता है उसे हम थोड़ा जल्दी बोलते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर लिखूं फुल। ये हमारा हो गया छोटा ऊ। अब हम इसे लिख, इस पे लगाएँ बड़े ऊ की मात्रा तो ये क्या हो जाएगा हमारा फूल। अब देखिए मैंने फूल जल्दी बोला और फूल थोड़ा देर तक या सांस को खींच के बोला। तो ये डिफरेंस होता है छोटे ऊ की मात्रा और बड़े ऊ की मात्रा में। तो हमें किसके सब शब्द लिखने हैं? बड़े ऊ की मात्रा के। तो पहला हमारा क्या है, हम लिखेंगे सूरज, फूल, दूध, भूख या रामू, या आपको जो भी आते हैं आप वो भी लिख सकते हैं। धन्यवाद।